Good morning my dear student, how are you? मैं Trivedi Aarti Shrimati M.S.LAKHANI KANYAVIDYALAYA की यूट्यूब चैनल में आप सबका फिर से स्वागत करती हूँ। स्टूडेंट, आज हम विषय हिंदी में रहीम जी के जो नीति के दोहे हैं इसका अध्ययन करने जा रहे हैं। हमने अगले वीडियो में रहीम जी का परिचय लिया था कि कवि रहीम जी जो है वह नीति शास्त्र में पारंगत थे और उनके नीति परक दोहों में उन्होंने सूक्ष्म दृष्टि से जीवन मूल्यों की सीख जो है वह हमें दी है। उन्होंने जो दोहे प्रस्तुत किए हैं उस दोहों में उन्होंने इज्जत का महत्व, गरीबों का हित करना चाहिए, संगति का फल और वाणी का प्रभाव एवं जीवन में योग्यता का महत्व और बड़े और छोटों का भेद न रखना तथा गरीबी जो है उनके बारे में उन्होंने हमें जानकारी दी थी। दोहे के माध्यम से कवि रहीम जी ने कहा था कि पानी जो है, पानी का अर्थ होता है जल, तो जीवन में जल का बड़ा ही महत्व है, जल जीवन के लिए अमूल्य है। उसी तरह उन्होंने पानी का दूसरा अर्थ निकालते हुए उन्होंने कहा कि पानी यानी कि इज्जत, इज्जत के बिना आदमी जो है वह अधूरा है, यानी कि इज्जत को हमेशा बनाए रखना चाहिए। और साथ ही में उन्होंने कहा है, इस दोहे में अगले वीडियो लेक्चर में हमने पढ़ा कि उन्होंने मोती का उदाहरण दिया था कि अगर मोती की चमक नहीं होती तो मोती नहीं कहलाता। उसी तरह से मनुष्य जो है अगर उसकी इज्जत नहीं होती तो वह मनुष्य मनुष्य कहलाने के लायक नहीं होता। इसके बाद उन्होंने गरीबों का हित करना चाहिए, इसकी भी दोहे के द्वारा प्रस्तुतिकरण के द्वारा बताया था और उसमें उन्होंने कृष्ण और सुदामा का उदाहरण भी दिया था। तत्पश्चात उन्होंने मनुष्य पर संगति का प्रभाव किस तरह से पड़ता है, जिस तरह से आप जिसके साथ उठते हैं, बैठते हैं, खाते हैं, पीते हैं, रहते हैं, तो उस व्यक्ति का प्रभाव आ, आपके आचरण में आता है। तो इस तरह से संगति का भाव जो है, इस भाव को बताते हुए उन्होंने उदाहरण दिया था कि जिस तरह से स्वाति के नक्षत्र में पानी की बूंदें तो एक जैसी होती है, लेकिन जिसमें जिस जगह में जैसे कि केले के पेड़ पर पड़ती है तो वह पानी की बूंद नहीं रहती, वह और सांप के मुंह में पड़ती है तो वह जहर बन जाती है। तो उसी तरह से सीप में अगर पानी की बूंद गिरती है तो वह मोती बन जाती है। तो इस उदाहरण से उन्होंने संगति का बड़ा ही प्रभाव होता है, इस पे गौर किया था। तत्पश्चात उन्होंने आदमी की अच्छाइयाँ और बुराइयों की पहचान भी हमें वाणी के माध्यम से दी थी। वे कहते थे कि कोयल और कौवा देखने में तो दोनों एक जैसे लगते, समान लगते, लेकिन जब वसंत ऋतु में कोयल मीठे स्वर में बोलती है तो हमें पता चल जाता है कि कौन कौवा है और कौन कोयल है। और उसके बाद उन्होंने, हमने अगले वीडियो लेक्चर में पढ़ा था कि उन्होंने कुपुत्र की तुलना भी दीपक से की थी कि कुपुत्र और दीपक दोनों की हालत एक जैसी होती है। दीपक जला देने पर चारों ओर प्रकाश फैला देता है, यदि अगर उसे बुझा दिया जाए तो अंधेरा हो जाता है। उसी प्रकार जब बच्चे का जन्म होता है तो लोग खुशहाली मनाते हैं, लेकिन जब वही बच्चा अपने करतूतों से कुल को कलंकित करता है तो वह जीवन जो है वह अंधकारमय बन जाता है। अब इस वीडियो लेक्चर में हम रहीम जी के जो नीति के आगे के दोहे हैं उनका अध्ययन करने जा रहे हैं। ओछो काम बड़े करे तो न बड़ाई होय, जो रहीम हनुमंत को गिरधर कहे न कोई। यहाँ पे कवि रहीम बड़े और छोटे व्यक्तियों के बारे में बताते हुए कहते हैं कि यदि कोई छोटा व्यक्ति और कोई बड़ा व्यक्ति काम करता है तो उसकी बड़ाई नहीं होती है। देखो, यदि कोई छोटा व्यक्ति कोई बड़ा काम करता है, देखो छोटा व्यक्ति है अगर अच्छा कार्य करता है, बड़ा अच्छा काम करता है तो कोई उसकी बड़ाई नहीं करता है। उसके जो गुण है उसको, उसके गुण को महत्ता नहीं देता, उन्हें शाबाशी नहीं देता, उन्हें सराहते नहीं है। इसी उदाहरण को देते हुए उन्होंने कहा है कि हनुमान जी ने भी पहाड़ उठाया था पर उन्हें कोई गिरधर नहीं कहता। हनुमान जी ने भी तो पहाड़ उठाया था, उन्होंने भी जड़ी बूटियों के लिए पूरा पहाड़ लेके आए थे, लेकिन वह गिरधर नहीं कहलाते। तो ऐसे बात पे रहीम जी कहते हैं कि बड़े और छोटे व्यक्तियों के बारे में यदि हम सोचे तो कोई छोटा व्यक्ति अगर कोई बड़ा काम करता है तो हम उसे अनदेखा कर देते हैं, उसकी बड़ाई नहीं करते। यहाँ पर बड़े शब्द का अर्थ होता है बड़ा, ठीक है, और ओछो का अर्थ होता है छोटा। बड़ाई मतलब बड़प्पन, बड़ाई का अर्थ होता है बड़प्पन। गिरधर यानी कि भगवान श्री कृष्ण, गिरधर का अर्थ क्या होता है? भगवान श्री कृष्ण।
आगे बढ़ते हैं। दीन सबन को लखत है, दिन ही लखे न कोई, जो रहीम दिन ही लखे, दिन बंधु सम होय। इस बा, इस बारे में रहीम जी कहते हैं कि गरीब व्यक्ति हर किसी की ओर आशा भरी नज़रों से देखते हैं, जाने कहाँ से कुछ मिल जाए, पर गरीब की कोई जो नज़र होती है उस नज़र को पहचानते नहीं। रहीम जी कहते हैं कि जो व्यक्ति गरीबी की ओर देखता है यानी उसकी सहायता करता है, वह दीन दुखियों का सहायक या ईश्वर की भांति ही होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे रहीम जी जो है वह कहते हैं कि हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए, गरीबों की सहायता करनी चाहिए। जो लोग बड़े होते हैं उन्हें बड़ाई करनी नहीं चाहिए। तो इसके दोहे के माध्यम से गरीबी के बारे में बताते हुए रहीम जी ने हमारे ऐसे मनुष्यों की ओर संकेत किया है कि गरीब व्यक्ति हर किसी की ओर आशा भरी नज़रों से नहीं देखते, वह हर किसी को नहीं बुलाते, जाने कहाँ से कुछ मिल जाए, हर किसी को नहीं बुलाते कि तुम मुझे कुछ न कुछ दो, लेकिन उनकी जो नज़र होती है वह ऐसी ज़रूर होती है कि कहीं ना कहीं उससे कुछ न कुछ मिल जाए। गरीब की ओर किसी भी की भी नज़र नहीं जाती, वो आशा भरी दृष्टि से हर किसी के सामने माँगता है, हाथ फैलाते हैं, याचना करता है, लेकिन ऐसे व्यक्तियों की ओर हमारी नज़र कभी भी टिकती नहीं है, हम उसे नज़रअंदाज कर देते, यह हमारी सबसे बड़ी गलती है। ठीक है, ऐसे व्यक्तियों की सहायता करनी चाहिए और उसके दीन बंधु यानी कि भगवान कृष्ण की तरह उसके दीन बंधु बनकर उनकी सहायता करते हुए हमें क्या करना चाहिए, उनका साथी बनना चाहिए और ईश्वर रूप रहना चाहिए। तो ईश्वर की भांति हमें उनके सहभागी यानी कि उनकी सहायता करनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। नाद रिज तन देह मृग नरधन हेत समेत, ते रहीम पशु से अधिक रिजेहु कछु न देत। रहीम कहते हैं कि हिरण मधुर आवाज पर रिझ कर अपनी जान दे देता है। पुरुष धन प्राप्ति के लिए पशु से भी अधिक रीझता है, पर इतना करने पर भी उसे कुछ प्राप्त होता नहीं है। तो यहाँ पे रहीम जी जो है वह इस बात को बताते हैं कि जिस तरह से हिरन की आवाज़ मधुर है, अगर उसके कानों में मधुर आवाज़ गूंज उठती है तो वह रिझ जाता है, ठीक है। लेकिन कोई व्यक्ति है, धन प्राप्ति के लिए वह कितना भी प्रयत्न करता है, पशु से भी अधिक रीझता है, पर इतना करने पर भी उसे कुछ प्राप्त होता नहीं है, क्योंकि पैसों को पा, पालने की जो इच्छा होती है वह कभी भी सफल होती नहीं है। आगे कहते हैं, रहीमन जिहवा बावरी कही गही सरग पताल, आपू तो कहीं भीतर रही जूती खात के पाल। यहाँ पे जो शब्द है पहले उनका मैं आपको परिचय। जिहवा का अर्थ होता है जीभ, जिहवा का अर्थ क्या होता है? जीभ। बावरी यानी कि पगले, सरग पताल यानी कि उल्टा और सीधा, आपू का अर्थ होता है खुद, स्वयं उसका अर्थ, और केपाल का अर्थ होता है सिर, उसका अर्थ क्या होता है? आ, सिर। अब पहले के दोहे में भी जो शब्द है जैसे कि मृग, आपको पता है मृग का अर्थ हिरन होता है, ठीक है। यहाँ पे समानार्थी शब्द जो है वो मैं आपको बताती जा रही हूँ। रिजी का अर्थ होता है खुश हो जाना, हेत का अर्थ होता है हित के लिए यानी कि कुछ लक्ष्य को पाने के लिए, नाद का अर्थ होता है आवाज़, नाद का अर्थ क्या होता है? आवाज़ होता है। तो इस दोहे में रहीम जी बानी जीभ की बात बताते हुए कहते हैं, रहीम जी ने कहा कि मनुष्य को अपनी जिह्वा को वश रखना चाहिए। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आप शीतल होए। कबीर जी ने इस बात को दोहराया है। रहीम जी भी इसी बात पे यहाँ पे हमें संदेश देते हैं कि मनुष्य को अपनी जिह्वा को वश में रखना चाहिए, वरना क्या होता कि जिह्वा तो बावली हो जाती है, कहीं भी फिसल जाती है, वह इधर उधर की जाने न जाने कितनी बातें करती ही रहती है। जीभ तो कड़वी बातें भी कहती है और मुंह में भीतर चली जाती है। कड़वी बात बोलती है और वो तो अंदर छिप जाती है, मुंह में छिप जाती है। भुगतना किसे पड़ता है? हमें। बुरा, उसका बुरा परिणाम किसको भुगतना पड़ता है? सिर को। कोई अगर किसी को हमने खरी खोटी सुना दी तो चाटा किसे लगेगा? हमारे गाल को। तो वो तो अपने अंदर चली, मुंह में चली जाती है। तो जीभ की इस बात को कहते हुए कहा है कि हमें कभी कड़वी बानी नहीं बोलनी चाहिए। अगर हम कड़वी बातें करेंगे तो हमारे सिर पे जूते पड़ेंगे, ठीक है, सहन करना पड़ेगा। इसलिए वाणी कोमल और मीठी होनी चाहिए। तासो ही कुछ पाहिए कीजे झांकी आस, रीते सरवर पर गई कैसे बुझे पियास।
यहाँ पे रहीम कहते हैं कि जिससे कुछ मिलने की उम्मीद हो, उसी से हमें आशा रखनी चाहिए। किसी खाली सरोवर में पानी पीने की आशा या वहाँ पे हमें पानी मिलेगा, ऐसा हमें प्रयत्न करना नहीं चाहिए, क्योंकि वह व्यर्थ है। खाली सरोवर के पास जाने से हमारी प्यास नहीं बुझ सकती, हमें हमें प्यासे ही रहना रहना पड़ेगा। हमारी प्यास कैसे बुझ सकती है? उसी तरह से जिससे मिलने की उम्मीद हो, आशा हो, हमें उसी के सामने मदद मांगनी चाहिए। बिना आस के किसी का काम हो सकता नहीं है। तो यहाँ पे रहीम जी ने मीठी बानी यानी कि बोल को काबू में रखने की बात बताई गई है। उसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि कोई व्यक्ति जो है, ठीक है, अगर वह गरीब व्यक्ति है, हमारे सामने आशा भरी दृष्टि से देखता है तो हमें उसे नज़र नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, उसकी मदद भी करनी चाहिए। तो इस तरह से रहीम जी जो है, उन्होंने कहा है कि जीवन में अच्छी संगति रखनी चाहिए, अच्छी मित्रता रखनी चाहिए, अपनी वाणी का योग्यता के अनुसार उपयोग करना चाहिए, हमारे आचरण में शिष्टाचार होना ज़रूरी है, गरीबों की मदद करनी चाहिए, दूसरों के लिए हित की भावना हमारा गुण होना चाहिए। और साथ ही उन्होंने इस बात को कई ऐसे उदाहरण देकर हमें समझाया है, जिससे यह सारी बातें हमारे लिए, हमारे जीवन के लिए अनमोल बातें बन जाती है। तो स्टूडेंट, आज हमने नीति के दोहे रहीम जी द्वारा रचित इस पद्य का यहाँ पे अध्ययन किया। इस अध्ययन के बाद आपको स्वाध्याय में जो प्रश्न के उत्तर है उसको आपको लिखना है, पढ़ना है और समझना है। Thank you my dear student.